हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Nikita Education में। तो देखिए, झारखंड में जो है JTET का विज्ञापन जारी हो चुका है, यानी कि JTET यानी कि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा का आयोजन, यानी कि झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा का नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, जिसके बारे में आपको पता चल गया होगा। अब अब इसमें मैं आपको बताने जा रही हूँ कि इसमें किए गए हैं कुछ नए संशोधन। चलिए आपको पूरी इन्फॉर्मेशन को देने जा रही हूँ। और अभी तक आपको अगर नहीं पता हो कि JTET का आयोजन कर दिया गया है तो जल्दी से देखिए इस वीडियो को। और अभी तक इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो, do subscribe this channel, press the bell icon for this update. चलिए तो चलिए मैं बताती हूँ क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बीएड वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ऐसी बात तो सुनने को आ रही है। चलिए पूरी आपके मन में जो भी डाउट होते हैं सभी को क्लियर करने जा रही हूँ। बताते हैं कि झारखंड में पूरे आठ साल बाद होगी, यानी कि होनी है शिक्षक पात्रता परीक्षा। आवेदन 23 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए बताते हैं, झारखंड में आठ साल बाद शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि JTET होने जा रही है। इसके लिए अभ्यर्थी 23 जुलाई से 22 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे, यानी कि पूरे वन मंथ का टाइम आपको दिया गया है। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी कि JAC ने शुक्रवार को इसका आवेदन जारी किया। पहली से पाँचवीं और छठी से आठवीं की अलग-अलग शिक्षक पात्रता परीक्षा होगी। अब बताते हैं कि क्या बीएड कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। चलिए, डीएलएड व बीएड प्रशासी अभ्यर्थी ही शिक्षक पात्रता परीक्षा में आवेदन कर सकेंगे। तो इसमें मैंने आपको पहले बताया था कि जल्द आने वाली है जुलाई मंथ में JTET, तो आ चुका है जुलाई में और आवेदन फिर स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए, क्या बीएड वाले दोनों पेपर अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डीएलएड वाले दोनों पेपर अप्लाई कर सकते हैं या सिंगल सिंगल पेपर अप्लाई कर सकते हैं। इसमें देखिए कुछ डाउट हैं। इसमें अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग और दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों को निर्धारित शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक प्राप्तांक में पाँच प्रतिशत की छूट दी जाएगी। वहीं विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह को प्राप्तांक में सात परसेंट की छूट दी जाएगी। एक बार आवेदन भरे जाने के बाद दोबारा संशोधित नहीं किया जाएगा। यानी कि ये बात आप कंफर्म कर लीजिए कि अगर आपका भरने में फॉर्म कोई भी गड़बड़ी हो जाती है, बाय मिस्टेक आपका कुछ भी गलत हो जाता है, तो उसको एडिट करने का ऑप्शन ये प्रोवाइड नहीं कराती है। इसलिए बहुत ही ध्यान से अपने एप्लीकेशन को फिलअप करिएगा। बताते हैं कि कितना आपको पेमेंट करना होगा। 700 से 1300 रुपये तक अभ्यर्थी को आवेदन करने के करने के लिए लगेगा। 700 से लेके 1300 रुपये तक शुल्क देना होगा। सामान्य जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा व आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग अभ्यर्थी के लिए तेरह तेरह सौ रुपये देने होंगे।
अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति और दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों को सात सौ रुपये देने होंगे। आदिम जनजाति के अभ्यर्थियों को पाँच सौ रुपये का शुल्क लगेगा। वहीं अगर प्राइमरी और अपर प्राइमरी यानी कि डीएलएड वाले अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि बीएड वाले सिर्फ और सिर्फ six to eight paper two apply कर सकते हैं, लेकिन डी यानी कि बीएड वाले हैं पेपर टू यानी कि सिर्फ और सिर्फ सिक्स टू एट का पेपर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन डीएलएड वाले को ये बेस्ट अपॉर्चुनिटीज मिली है कि वो one to five, six to eight दोनों पेपर को अप्लाई कर सकते हैं। दोनों पेपर अप्लाई करने के लिए उनको पंद्रह सौ रुपये लगेंगे। उनके लिए क्या है कि अगर प्राइमरी और अपर प्राइमरी में टेट के लिए आवेदन करते हैं तो सामान्य अत्यंत पिछड़ा वर्ग व आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए अभ्यर्थियों को पंद्रह पंद्रह सौ रुपये लगेंगे। अनुसूचित जाति, जनजाति, दिव्यांग कोटि के अभ्यर्थियों को आठ आठ सौ रुपये लगेंगे। आदिम जनजाति को छः सौ रुपये का शुल्क लगेगा। अब चलिए बताते हैं कि इसमें कैसे क्वेश्चन करा जाएगा और कितने मार्क्स का होगा, जो कि आपके मन में होगा। तो ये देखिए, तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे बच्चे का ये क्वेश्चन था कि एग्जाम कैसे होगा, ओएमआर सीट पे होगा या फिर ऑनलाइन मोड में होगा। तो बताते हैं, ओएमआर सीट पर ली जाएगी परीक्षा। शिक्षक पात्रता परीक्षा ओएमआर सीट पर होगी। परीक्षा ढाई घंटे की चलेगी। सभी विषय के प्रश्न ऑब्जेक्टिव और बहुविकल्पीय होंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव होंगे, यानी कि चार ऑप्शन दिए गए होंगे, एक को सिलेक्ट करना है सही को। इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ओएमआर सीट पर किसी प्रकार की छेड़छाड़ करने, गलत सूचना भरने और गलत ओएमआर सीट का उपयोग करने पर अभ्यर्थिता रद्द कर दी जाएगी। परीक्षा के बाद ओएमआर सीट का पुनर्मूल्यांकन या फिर से जांच नहीं की जाएगी। तो चलिए इसके बारे में मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है। तो B Ed D Ed pass candidate या फिर अपीयर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। जल्दी से अप्लाई कर देना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना। पहले बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं, do subscribe channel, press bell icon for latest update. और एक इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहती हूँ, JTET का क्लास किस किस को करना है, अपने जिले का नाम यहाँ पे मेंशन कर देना, क्योंकि कुछ दिनों में मैं आपका JTET की क्लास कराना स्टार्ट कर दूंगी सब्जेक्ट वाइज। चलिए वीडियो को एंड करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट मिलते हैं।